टॉस का समय, दोनों कप्तान माजूद हैं, चलिए देखतें, टेल्स के लिए गए हैं, और ये हेड्स हैं, बल्ले बाजी क्रम तै हो चुका है, आज एक अच्छी विकेट मालूम होती है बढ़िया, बहुत बढ़िया, और अपना खाता खोला, एक अच्छी शुरुवात, तम है, तिर काहे का गम है, क्या थ्रोप है का है उम्मीद नहीं थी कि कैच हो जाएंगे, स्ट्राइकर जा रहे हैं पवेलियन का रास्ता नापते हुए, शुरुवाती काम्याभी में फिल्डिंग यूनिट टे काफी मदद की बहुत बहुत मुश्किल में, बहुत अच्छे, डॉट बॉल के साथ ओवर की समप ये क्या जा रहा है यूएफो, नहीं भाईया गेंज जा रही है छे रन के लिए दर्शिक दीरगा में इन रनों के साथ बल्ले टाइमर को गेंज बाजी के लिए बुलाए गया है एक टप और गेंज बाउंडरी में चली चली रे गेंज मेरी चली रे और लगा टना टन छक्का भोरा आज फील्डर बहुत मिराश एक आसान सी कैट छोड़ दी गेंज सी रफ फील्डर के हाथ में मानो कह रहे हो आईए आप ही का इंतजार था बल्ले बाज निराशा पूर्व अपने उपरी चरी की ताकत का किया अच्छा इस्तमाल जड़ दिया चार रन के साथ ही ओवर समाप्त हुआ नया बल्ले बाज आता हुआ लाइए अक्रमक शॉर्ट लगाते हुए इसको अपना बेसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं गवानी चाहिए भाईया आप क्या होत पच्ता है जब चिडिया चुक गई खेट आसान कैश दे दिया अपने फिल्डर को इनको अपनी टीम के लिए टिक कर गेम के अंत खेलना होगा वॉलर इस मिरने से बहुत निराश ऐसा लगता है रिव्यू के लिए जाएंगे इसे चील की आँखों से देखना पड़ेगा विकी ने पकड़ तो लिया है लेकिन क्या किनारा लगा बॉलर को लगा विकेट मिली है और होट स्पोट ने निश्चित भी किया बाहरी किनारा और ये एक के पीछे एक ये खोई उन्होंने एक और विकेट गेन बास है ट्रिक पे है नया बल्ले बास अब समय है स्कोरिंग की गती को बढ़ाने का फीड़ेर ने बॉलर की तरफ देखा और उसकी तरफ गेन फैकी गेन बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर क्या जबरदस फाडू डिलिवरी उड़ा के रख दिया बेल्स को अब इसे अंतक बल्ले बास ने हलका सा पुश किया और गैप मिला डीप स्कुएर में दो फील्डर्स के बीच बहुत अच्छा प्रयास फील्डर द्वारा बढ़िया थ्रो गेंसी दा विक्टो के अंदर बहुत अच्छी डिलिवरी एक बहुत खास इनिंग के जरूरत पड़ेगी टीम का बेड़ा पार करने के लिए लगता है बल्ले बाज नाखुश इस निरने से बॉलिंग टीम का घमासान एक और बल्ले बाज धूल चाटता हुआ हेट्रिक पे हैं जबर्दस्ट गेंद बाजी दूसरे छोर पर विक्टो का पतन जारी उमीद है ये कुछ शुरुवाती गेंदों को खेल पाएंगे इस चिपकू विकेट पर भरपूर लाब ले रहे हैं और अत्यधिक रिवर्स विंग मिल रही है अमपार ने कहा आउट और जश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट में लगता है बल्ले बास बोर्ड पे ये लक्षे बहुत आसार गेंद बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर एक टपा और गेंद बाउंडरी के बाहर क्या गर्मा गरम शुरुआत हुई है पहली गेंद पे ही चोका जड़ दिया सही से टाइम नहीं कर पाए लगता है बॉल बाउंडरी तक जाएगी ओ चली गई चार रन उम्दा टाइमिंग क्या ये बाउंडरी की हैट्रिक होगी जबर्दस जड़का ठोक दिये चेरन बॉलर का निराशा जनक प्रदर्शन गेंप्लैन के साथ महीं चल पा रहे हैं गेंद्बाज ने ओवर्स्टेप किया इस स्पेल में अच्छा ताल मेल बनाने में काफी संघर्ष करना पड़ रहा हैं पिच से उठकी हुई गेंद्बाज को जाने दिया बल्लेबाज ने गेंद्बाज की भावनाओं को थोड़ी ठेस लगी इस ओवर में बहुत धीली गेंद्बाजी हुई एक महंगा ओवर जिसका खामियाजा इनको भुगतना पड़ सकता है विकेट पर जमें इन दोनों की काफी अच्छी साजेदारी बल्लेबास का वही पुराना हेलिकॉप्टर शोट आखों के लिए रन भागने की जरूरत ही नहीं जगे बनाई और जड़ दिया है हुक शाट और गेंद्गे चार रन के लिए दो की बनती है जोड़ी और तीन की है ट्रिक क्या ये कर पाएंगे हो रही है बाउन्डरीज की बरसा नासा के रॉकेट के साथ गेंद्ग भी चलिए इस मुकाबले में उच नीच होती ही रही और अंत में एक विजेता टीम बनी क्या मैच रहा आज के मैं आफ दा मैच ने तो जंडे गार दिये गेंद्ग से किया एक विश्वस तर्ये प्रदर्शा आज अ में लुटनी को अ हिसरा जा इस आजकर विर प्रम्र resemb KI ए कर ला को ही ने विर विर उत्व लुटनी डर्यम है च्पयों से पोता चलिख भी विर टालिस राम एक पया अ रहान